हमारे माननिय राष्ट्य अध्यक्ष आधनिय श्री जेपी नड़्डा जी माननिय देश के ग्रह मंत्री श्री अमिट शाह जी आसाम के मुख्य मंत्री श्री हेमंत अभीश्व शर्मा जी त्रिपुरा के सीएम मानिक शाह जी के साथ वो माता बाड़ी गए वहाँ उन्हें माता दिपरुसंदरी जी का दर्शन किया और मा का आशिरवाद मांगा है कि जो त्रिपुरा के 40 लाख निवासे हैं उन सब का कल्यान हो शरकार को शक्ती प्रदान हो और सरकार अच्छा काम और जलकन ल्यानी काम करने में सक्षम रहे यही आशिरवाद मांगा है उसके पश्चात आई पी एफ्टी की जो वरिष्ट नेता हमारी जैन्ती देब्बरमाजी है वहसु कुत्री है पूर्वतन नेता स्वरगीय श्री एंसी देब्बरमाजी की बेटी है चुनाव भी और भारतिये जनता पार्टी दोनों सदरुड रूप से काम कर सके त्रिकुरा के उन्नयन के लिए त्रिकुरा के उन्नती के लिए काम कर सके इस विशैपर एक बहुत रिष्टत रूप से चर्चा की गई साथी आज महिला दिवस भी है तो एक खुश ख़वरी आप सब के ल जन्जाती बहन पाताल कन्या जमातिया जो चुनाव लड़ी थी आशराम बाडी से कुछ वोटों से रह गई उन दोनों को मोस का रैंक दिया जाएगा नगम अपने किसी बोड में निगम बोड में और दोनों हमारी जन्जातीय बहनों को शक्ति प्रदान करके किस प्रकार से वो और काम कर सके आज महिला दिवस के दिन यह निरनावी पाटी ने लिया है इसके साथ साथ मोथा जो यहां की लोकल पाटी ही है मोथा के नेता श्री पुद्युद जी के साथ भी मुलाकात हुई है उनके भी कुछ सीर्ष नित्वत्व के साथ हमारे राष्ट्य अध्यक् श्री अमिच शाह जी असाम के सीम हेमंत विश्वशर्मा जी और त्रिपुरा के सीम श्री मानिक शाह जी के मौजूदगी में एक बैठक चली है जिस बैठक में जनजातिय विश्यों पर बहुत ही शिद्दत के साथ बहुत ही comprehensively उस पर discussion किया गया कि क्या समस्याएं हैं किस प्रकार से इन समस्याओं का निदान किया जा सकता है कैसे जनजातिय सम्मान जो है उसको प्रतिस्थापित किया जा सकता है त्रिपुरा के अंदर इन सब विश्यों को गंभीरता से सुनने के बाद ये निरने लिया गया कि IPFT बाकि सब ही जो राजनेतिक दल हैं जो समाजिक दल हैं और मोथा इनके साथ हमारी पाटी एक चर्चा करेगी सीएम साहब ने कहा है कि एक विश्ट्र चर्चाओं की स्रिंखला इनके साथ किया जाएगा और उसके पश्चात समाधान भी निकाला जाएगा और यह समाधान एक ही मंत्र के साथ सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास सबके प्रयास इसी मंत्र के साथ निकाला जाएगा आज आप लोगे तिप्रा मॉथा के साथ बैठक हुई है इसमें क्या डिप T.C.M को लेके कोई भी चर्चा हुई है यूगि प्रद्योद्र बर्मन और उनका जो डिमांड है उसको लेके ग्रिवन्ति जी से बैठक हुई है क्या दिप्रल्य निश्यों इस प्रकार की कोई विशय नहीं है केवल जनरल टॉक्स था कि ट्राइबल वेलफेर कैसे किया जा सकता है और जैसे कि मैं ने आपको बताया इन टॉक्स के बाद CM त्रिपुरा नहीं आश्वस्त किया है कि सभी दलों के साथ IPFT के साथ बाकी समाजिक दलों के साथ और मौथा के साथ भी बैट करके ये चर्चा किया जाएगा और सबका साथ सबका विकास सबके विश्वास के साथ त्रिपुरा आगे बाएगा